हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम prescription pad के बारे में बताएंगे कि ये कैसे बनाया जाता है और किसका, किस वर्ड का क्या मतलब होता है। यहाँ पर सबसे पहले क्या होता है, डॉक्टर की इंफॉर्मेशन इसमें दी जाती है कि डॉक्टर का नाम क्या है, क्या डिग्री है उसके पास और किस एड्रेस, क्या एड्रेस है उसकी क्लिनिक का, और रजिस्ट्रेशन नंबर भी मेंशन किया जाया जाता है। और उसके बाद जो है पेशेंट नेम लिखा जाएगा, उसका सेक्स लिखा जाएगा, एज पूछी जाएगी। अगर एज नहीं क्लियर बता पा रहा है तो आप अंदाजे से एज ज़रूर मेंशन करें। उसके बाद एड्रेस उसका लिखा जाएगा कि वो किस इलाके का रहने वाला है। ये सब, ये चीज़ें तो आपको जो पर्चा होता है, जो prescription pad होता है, डॉक्टर छपवा के रखते हैं उस पर, तो ये तो लिखा ही रहता है। ये चीज़ हमें फिल करना रहती है। तो अब स्टार्टिंग में पैड में क्या क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको पूरा ऐसे दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो अब जो है सबसे पहले लिखा जाता है सी ओ, इसका मतलब होता है कंप्लेन ऑफ। जो भी पेशेंट जो कंप्लेन कर रहा है कि उसको इतने दिन से फ़लानी चीज़ है, ये बीमारी है, ये दिक्कत आ रही है। जैसे कि मान लिया एक पेशेंट आया, उसने कहा फीवर है, मुझे खांसी आ रही है, सांस फूल रही है, सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। आपने पूछा कितने दिन से, उसने कहा सात दिन से। तो आपने ये सारी चीज़ें लिख के आपने इंटू सेवन डेज़ लिख दिया या फिर सेवन डी खाली लिख देते हैं। और भी जो भी तकलीफ़ है वो यहाँ पर मेंशन की जाएगी। उसके बाद क्या करना है, आप एग्जामिन करेंगे पेशेंट को, तो उसके लिए आप लिखते हैं ओ ई, ऑन एग्जामिनेशन। सबसे पहले लिखते हैं जनरल कंडीशन, पेशेंट की कैसा है, पूर दिख रहा है, मतलब कंडीशन नॉर्मल दिख रहा है, हेल्दी है, बीमारी जो है कितना उसकी सीवियरिटी क्या है। मान लीजिए अगर वो अच्छा नहीं दिख रहा तो हमने पूर लिख दिया। हाँ, और यहाँ पे लिखते हैं बायलैटरल लंग, चेक करते हैं लंग्स का साउंड वहाँ पे चेक करते हैं क्लियर है या फिर कहीं कोई साउंड तो नहीं सुनाई दे रहा, वीजिंग साउंड तो नहीं है, क्रैकल्स तो नहीं है, ठीक है। और उसके बाद हम सी वी एस यानी कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम चेक करते हैं, हार्ट को सुनते हैं हम, अगर जो साउंड सुना है एस वन एस टू लिख देंगे वहाँ पर। और उसके बाद हम जो है टेम्परेचर देखते हैं पेशेंट का क्या है, जैसे फीवर दिखाया है तो ये इतना हो सकता है, जो भी होगा। पल्स देखेंगे क्या है वो भी लिखेंगे, और बीपी क्या है ये भी हमें मेंशन करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें एग्जामिनेशन जो हमने किया वो है, और ये जो है पेशेंट ने क्या बताया, यहाँ पर आप फेब्राइल लिखेंगे, जैसे कि आपने चेक किया फीवर है तो फेब्राइल लिख सकते हैं कहीं पर। तो इसी तरह से आप क्या करते हैं, अपने ये सब लिखने के बाद अब बारी आती है दवा लिखने की। दवा लिखने से पहले क्या है, अगर मान लिया ये बीमारी बहुत पुरानी थी और पुरानी दवा भी खा रहा, तो वो आप यहाँ पर present history sorry past history क्या थी और पास्ट ट्रीटमेंट भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं।
और क्या होता है कि अगर मान लिया आपको कोई इन्वेस्टिगेशन जांच कराना है तो एडवाइस लिख करके जांच लिख देते हैं। जैसे चेस्ट एक्सरे आपने लिखा दिया पी ए व्यू, या फिर बहुत पुराना पेशेंट है, खांसी आ रही है, एक दो महीना हो गया, ज़्यादा हो गया, तो आपको टीबी लग रहा है तो आप मेंटॉक्स टेस्ट करा लेंगे, या फिर और कोई बीमारी है, टाइफाइड लग रहा है तो आप विडाल टेस्ट कराएंगे, वो यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन होती लिखी जाती है। उसके बाद बारी आती है दवा लिखने की। दवा कैसे लिखी जाती है, यहाँ पे आर एक्स डाला जाता है, इसका मतलब होता है टू टेक, यानी ये दवा पेशेंट को लेना है। तो ये लिखने का क्या तरीका है, पहले आप बताएंगे कि दवा क्या दे रहे हैं, दवा सिरप दे रहे हैं, टैबलेट दे रहे हैं, ऑइंटमेंट दे रहे हैं, तो सबसे पहले ये टैब लिख दिया, यानी कि टैबलेट। उसके बाद दवा का नाम यहाँ पे इस तरह से, वैसे आप पर्चे में इतना साफ लिखा हुआ नहीं देखते हैं, और यहाँ पे जैसे दवा का नाम लिख दिया, कितने एम जी दवा ये भी हमें मेंशन करना बहुत ज़रूरी होता है, फाइव हंड्रेड एम जी है। उसके बाद ये टैबलेट कितनी लेना है, जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया सिक्स, तो क्वांटिटी हो गई छः। तो अब कैसे खाना है ये यहाँ पे लिखा जाएगा, जैसे लिख दिया T D S thrice a day, तो तीन बार ये दिन में खाएगा, सुबह दोपहर शाम। और उसके बाद दूसरी दवा मान लिया ये लिख दिया एस्थलिन फोर एम जी जो भी है, और ये चार हमने लिख दी, तो ये कैसे खानी, जैसे बी डी लिख दिया यानी कि सुबह शाम। और ये पेशेंट को हमें समझाना भी होता है कि ये सुबह शाम लेना है। मान लिया गिनती लिखने के बाद ऐसा कर देते हैं कि ये आपको सात दिन तक लेना है या छः दिन तक लेना है, वो तो इसके हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। तो इस तरह से होता है ये prescription pad. Thank you.